आज ये जो सर्वोच न्याले का फैसला आया है ये ऐसा फैसला है जो कई मेहत्पून पहलूँ पे ऐसी एक जज्मेंट दे रहा है जिससे की कॉंग्रिस को भी जवाब देने होंगे और कुछ ऐसे लॉयर्ज हैं जो कोट में जाते हैं लेकिन वो वकालत कम करते हैं और कोट को धंकाने का काम ज़्यादा करते है आज कोट ने अपने फैसले में अभी फैसला पूरा आया नहीं है उसको हम लोग अध्यन करेंगे और पढ़ेंगे लेकिन जो बाते कोट में प्रन सुनने के बाद और इसकी सुनवाई कई दिनों तक चली सभी पक्षों को सुना गया और उसके बाद कोट ने कहा है कि इसमें कोई इंडिपेंडेंडेंट प्रोब की आवशक्ता नहीं है कि उन्होंने ये माना है कि जो स्टेटमेंट्स Honorable High Court Judges ने दिये हैं वो विश्वास जगाते हैं और उसके आधार पर ये फैसला किया गया है कोट ने जो सबसे महतपून बात कही है कि जो राजनितिक लड़ाई है वो कोट के बाहर लड़ी जानी चाहिए और चाहे वो कॉंग्रिस पार्टी हो और या कुछ अधिवक्ता लोग हो जो कॉंग्रिस पार्टी के इशारे पे और अधर्वाइस कोट में आके कोट के अंदर राजनितिक लड़ाई लड़ते हैं ये कताई भी उचित नहीं है पब्लिक इंट्रेस्ट लिटिगेशन को आज जैसा संभिजी ने कहा पुलिटिकल इंट्रेस्ट लिटिगेशन भी बनाया गया है और पैसा इंट्रेस्ट लिटिगेशन भी बना दिया गया है ये एक ऐसा केस है जिसमें हमारे राश्टर अध्यच शिरी अमिच शाह जी पूरी तरह से उनका क्यारेक्टर एसासिनेशन करने का प्रयास किया गया हमने देखा कैसे लॉयर्ज ने कोट के अंदर जो मर्यादा होती है उसको बार बार तारतार किया थोड़ा Honorable Judges पे चिलाना, ये धंकी देना कि हम कोट से बाहर चले जाएंगे साथ में श्री अमिच शाह जी का नाम बार बार लेना जबकि उनका इस केस से कोई लेना देना नहीं था वो इस केस में पार्टी नहीं थे और ये सारे विद्वान अधिवक्ता ये बात जानते थे लेकिन कहीं न कहीं राजनितिक लड़ाई खोट के अंदर लड़ी जा रही थी दुखद ये है कि एक मामला जो लंबित है जिसकी सुनवाई चल रही है उसमें क्या निर्दने आए इसको सुनिश्चित करने के लिए ये जो अधिवक्ताओं का एक समू है ये शाम को टीवी चैनल पे बैट के लाइव डिबेट करते हुए सर्वोच न्याले के जो नैधीश है उनके चरितर पे उनके कॉंड़क्ट पे रोज सवाल उठाते थी इस एक जो पियाईल फाइल हुई इससे लोगतंतर में जिस तरह से हमारे राश्च अध्रक्ष के खिलाव बयान दिये गए मैं समझता हूँ आज सर्वोच न्याले का जो फैसला आया है ये उचित होगा कि राहुल गांदी जी बहार आएं और माफी मांगे श्री अमिच शाह जी से पूरे देश से और भारत की नैपालिका से हम लोग भूले नहीं है कि कॉंग्रिस के दोहरे माबदंड क्या है टूजी का वरिडिक्ट आता है ट्रायल कोड निचली अदालत का तो मिठाई बाती जाती है और कॉंग्रिस कहती है कि देखिए हमारे उपर धश्टा चार का कोई आरोप नहीं है जबकि सर्वोच न्याले का 122 लाइसंस रद करने का फैसला वहीं था लेकिन आज जब सर्वोच न्याले का फैसला आता है तो अभी फैसला पूरा बाहर आया भी नहीं है और टिपडिया की जा रही है कि ये फैसला गलत है कोई और कारण रहा होगा ये खुद में दिखाता है कि आज कॉंग्रेस की मानसिक्ता क्या हो गई है और क्या ऐसा हो गया है कि सर्वोच न्याले से उपर आज श्री राहूल गांदी जी हो गए है क्या ये मान ले खाता नबही जो राहूल गांदी जी कहे वो ही सही और मैं एक बात और कहना चाहूंगा कि जो राजनितिक दल होते हैं जो अधिवक्ता होते हैं उनकी जिम्बेदारी लोगतंत्र के प्रती भी होती है और हमारे सम्विधान के प्रती भी होती है और इसी लिए आज के फैसले के बाद कॉंग्रिस को चाहिए कि वो माफी मांगे और कहें कि उनसे गलती हुई है और जो क्यारिक्टर असासिनेशन वो करते हैं उसको वो नहीं करेंगे और अपनी गलती को सुधारेंगे मैं इसी बात के साथ सबका धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने हमें समय दिया और हमें पूरा विश्वास है कि आपके माध्यम से ये बात पूरी तरह से उजागर होगी और जो तक थे हमने रखे हैं श्री अमेच शाजी के बारे में कि कैसे उनका क्यारिक्टर असासिन हमले में और दूसरा जिस तरह से नय पालिका पर हमला हुआ है वो जरूर सामने आई आई आ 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